आज मैं करूँगी आपके कन्फ्यूज़न को दूर, sardiyon mein लगाने हमें कौन कौन से फूल। तो देखिए दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ नर्सरी से तीन फ्लावर के प्लांट। तो ये है वाइट दाऊदी, गुलदाउदी के फ्लावर्स, और ये है गजनिया, और ये है पेटोनिया। तो तीन फ्लावर मैं लेके आई हूँ फ्लावर के प्लांट, जो कि हमारे sardiyon में हमारे गार्डन के शोभा को बढ़ाएगा। बहुत ही खूबसूरत गार्डन हमारा इससे दिखता है और इसमें बहुत सारे भर भर के फूल भी आते हैं और इसके फूल लंबे समय तक टिकते हैं फ्रेंड। तो यहाँ आप देख सकते हैं इस वाइट गुलदाउदी में लगभग छः फ्लावर खिले हुए हैं और बहुत सारे बर्ड्स भी हैं, छः सात बर्ड्स भी हैं। तो इसमें इसके फ्लावर लंबे समय तक खिलते हैं और पेड़ में टिके रहते हैं और आप इससे जो है इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप, ये जो मैं नर्सरी से लेके आई हूँ उसमें कुछ दो फ्लावर, दो प्लांट जो है इसमें देख रहे हैं, इसके बीच से ग्रो हो चुका है। तो आप इसको भी अलग से निकाल के अलग जगह पे लगा सकते हैं। और इसमें इस फ्लावर की तो बात ही अलग है, ये दिन भर खिले रहते हैं, रात होते ही ये फिर से बर्ड्स बन जाते हैं, फिर सुबह होते ही फिर खिल खिल जाते हैं ये। तो इस तीनों फ्लावर के प्लांट का अपना अपना खूबी है, तीनों ही अपनी जगह पे बहुत ही ब्यूटीफुल है। और इस फ्लावर को अगर आप गमले में लगाएंगे तो पूरा गमला जो है भर जाएगा फूलों से, ये फैलने वाला है। आप देख सकते हैं इसमें भी एक बर्ड्स लगा हुआ है यहाँ, इस तरह के इसके बर्ड्स है अभी देख रहे हैं, इसमें भी बर्ड्स आएंगे, इसमें भी बर्ड्स आएंगे। तो इसमें बहुत सारा बर्ड्स आता है, जहाँ से मैं लेके आई हूँ उसने बताया है कि, और उसने दिखाया भी मुझे इसका डेमो कि इसमें बहुत सारा फूल लगा हुआ था। एक गमले में इसको लगाइए, बड़े जगह गमले में, तो ये पूरा फ्लावर से भर जाता है। और आपको इसमें भी दिखा देती हूँ, इसमें भी देखिए तीन बर्ड, दो बर्ड्स हैं, एक यहाँ है और एक यहाँ है, और इसमें और भी बर्ड्स निकल रहे हैं। यहाँ देखिए छोटा सा बर्ड्स है इसमें भी। तो ये तीनों फ्लावर जो है आप आराम से लाके अपने गार्डन में लगा सकते हैं बिना किसी झिझक के। बहुत ही खूबसूरत आपका गार्डन बनने वाला है sardiyon में। तो आप दिसंबर में इसे लगा सकते हैं, सर्दियों के किसी महीने में भी आप इसको लगा सकते हैं। पूरा सर्दी आपको, अगर आप नवंबर में भी लेके आएंगे तो आपको तीन से चार महीने पूरा अच्छा से फूल भर भर के आएगा। तो।